Welcome everyone. कई लोग सवाल पूछ रहे हैं टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट कि कब NIOS का अक्टूबर नवंबर का एग्जामिनेशन form फिलअप करना है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। एग्जामिनेशन form कब फिलअप करना है तो NIOS की वेबसाइट पर एग्जामिनेशन form आ चुका है, तो आप एग्जामिनेशन form फिलअप कर सकते हैं। कैसे एग्जामिनेशन form फिलअप करना है इस video me मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ, सो ध्यान से देखना है। सबसे पहले हमें NIOS के वेबसाइट पे जाना है। यहाँ स्टूडेंट लॉगिन है तो स्टूडेंट लॉगिन करना है। सो ऑलरेडी ये स्टूडेंट का लॉगिन किया हुआ है। सो यहाँ पर हम जो अगर आपने लॉगिन किया है तो टॉप पर आपका नाम आ जाता है। सो यहाँ डेस्कबोर्ड पे जाना है। ओके, देन आप देख सकते हो उसमें यहाँ पे पब्लिक Exam Fees October November लिखा हुआ है। ओके, तो उस पर क्लिक करना है। सो टॉप पर स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन है, बट यहाँ आप देख सकते हो कि सब्जेक्ट्स दिए हैं। सो जो भी सब्जेक्ट्स की आप एग्जामिनेशन form फिलअप करना चाहते हो उस पर आपको क्लिक करना है। सो यहाँ हमने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ आपको नजर आ जाता है, मैंने ओनली वन सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन form फिलअप किया था इंग्लिश का। सो उसका जो फीस जो है टोटल फीस Exam Fees यहाँ वन टू फिफ्टी आ गया है और जो ऑनलाइन प्रोसेसिंग फीस है फिफ्टी रुपीज वो आ गया है। तो टोटल थ्री हंड्रेड रुपीज पेमेंट करना है। तो यहाँ पर बैंक्स का डिटेल है, बैंक कौन से बैंक का आपका अगर एटीएम है तो वो यहाँ से आपको चूज करना है, आईडीबीआई, एचडीएफसी और आईसीआईसीआई। सो जो भी बैंक से आप पे करना चाहते हो उस पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप मेक पेमेंट में जाते हो सो आपको जो है आपका एग्जामिनेशन form फिलअप हो जाता है। सो आई होप स्टूडेंट ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा। आ, फिर से मैं कहना चाहती हूँ, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.